अने वाला समय तक्मिकी का ही है तेकनोलीजी के बिना हम आने वाले future की कलुपना नहीं कर सकती है और हम देखेंगे के धीरे धीरे जो हमारे बस्ते हैं बच्चेओं के पास बस्ते हैं वो नमस्कार दोस्तों मैं सुरेश कुमार टेकनोशाला फाउंडेशन की ओर्षे आप सभी का हार्दिक श्वागत करता हूं अभी नंदन करता हूं अभी आप देख रहे हैं डिजीटल टीचर की कहानी नामक्स्यो इस एपिसोट में हमारे साथ जुड रहे हैं राजस्तान से समी समीमु दीन जी अभी राज के उचमादे में कुछ विद्धाले हंत्रा नदबई भरत पूर जिले में एक वरिष्ट सिख्षक के पदपर कारियरत हैं तो आई ये जानते हैं समीमु दीन जी ने किस तरीके से सिख्ष्या कारियर में टेकनोलोजी का इस्तेमाल किया है नमस् और उन सवालों का आपको फटा-फट जवाब देना है तो पहला सवाल है सर कि जब आप बारा साल के थे तब आपका सपना क्या था कि क्या बनना चाहोगे अगला सवाल है सर आपके लिए कि आपका पसंदीता कंप्यूटर शोक्त्वेर कौन सा है तो सर आपने सबसे पहले किस साल में कंप्यूटर चलाया था सर आपको अपनी स्कूल की जो जर्नी है वह अगर तीन सब्दों में वर्नन करना हो तो वह तीन सब कौन से होंगे और आने से नए की हो सर आप आजकल इन दिनों में क्या सीख रहे हैं अगर अपनी जिंदगी के लिए किसी को धन्यवाद बोलना चाहेंगे तो किसको धन्यवाद बोलना चाहेंगे यह मेरी पद्नी को ठीक है सर अभी बादसीत की तरफ आगे बढ़ते हैं तो सर हम जानना चाहेंगे सबसे पहले आप से कि आपकी परारंबिक सिक्स्या पारिवारिक परेश्ट भूमी और एक अध्यापक का सफर जो है वो किस तरीके से रहा मेरा जन्मा 1978 में बरतपुर जले से 12 क्लूमीटर दूर खेमरा कला गाउं में एक गरीब परिवार मुस्लिम परिवार में हुआ मेरी परारंबिक सिक्षा गाउं में हुई एक से पांस तक शैसे आर तक की मेरी सिक्षा तीन क्लूमीटर दूर एकरन गाउं में हुई जहां पर आज विस परसिद्ध अपना गर इस्तित है वहां पर हम लोग पैदल ही जाया करते थे उसके बाद उचमादम सिक्षा जला मेरा बरात्पुर पर हुई और को बरात्पुर मेरे में चकोलीज में प्राइवेट जांच के रुप में हुई तो मेरे पूरी सिच्छा सरकारी स्कूलों से इपराप्त है उनीज दस जनेवल नीज सो चानवे को मेरा पहला पदेश्थापन टीचर की रूप में हुआ लेवल थाड़ के रूप में उसके बात चौबी बीस साल बात मेरा प्रमोशन होकर के में बरश सध्यापक के रूप में र अरज्ऑसमेंट के रूप में मुडेर रूपास मैं ही रहा तो करीबार्य साल की नौकरी मेरी रूपास तहसी हुआ ब्हत् 번째 में तो बिसे पौर नइस सो चानवे में में मेंने सिच्छा व्रॉप में जोइनिग किया था और तबसे लगाता णे सिच्छा-व भी उउन día przy आजे सिक्सक के रूप में पढ़ाना सुरू किया था और अभी भी आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो पढ़ाने के तरीके में क्या बदलाव नजर आपको आ रहा है और इस बदलाव के पीछे क्या कारण आपको समझ आ रहे हैं यदे हम पौरी तर पर देखें तो 1996 में जब हमने सिच्छा में प्रवेस किया था सिच्छक के रूप में उस समय हमारे पास पुराने मैधर थे द्वारा हम प्लैक बोर्ड से पढ़ाया करते थे है और आज यदे हम देखते हैं तो इसमें कहीं नहीं और पराने मैधर से यह द्यापन करांटे रहें। आप में पहली बार मैंने कम्पीटर का प्रयों तो मेरे समय संसादन भी कपी कम थे दो बहुत पुराने थे मुबाइल भी उसमें नहीं था तो वो हमारी मजबूरी यह थी कि हमें पुरारे संसादनों से पढ़ाना पढ़ता था और जो प्रकरती में मौझूद था उसी को खटा करके हम पढ़ाती है लेकिन जैसे ही तक्निकी का यह प्रारम हुआ तो हमने देखा कि वो सारी चीजें काफी आज की दौर में हमें और ल दौर में पर तीचर पढ़ाया करता था और सके बार उसको साफ कर दिया करता था आज पर जिए तक्निकी के उसमें वह ग्यान है एप स्थाई हो गया है यादि हम उसको चाहें दसजनबाद भी उसको रिपीट कर सकते हैं तो प्राने मेतड में और आज बरत्मान की मेतड मे तो यहां पर हम देखते हैं कि पुरानी सिच्छा में जो अध्यापक केंद्र थी आज वह बालक केंद्र तो तो यह बहुत बड़ा परिबातन पराने और आज की सिच्छा माया जी सर तो सर आपने पाठे विशेवस्तु को सरल और परभावी बनाने के लिए किस तरीके के कारिये किये हैं हमने पाठे पुस्तकों में से जो हाड़ स्कॉट होते हैं जहां पर अध्यापकों के और बच्छों को परेशानियां होती हैं उनको पहले ढूंडा और ढूंडने के बाद उनको छोटे-छोटे वागों में डिवाइड किया और उससे संबंदित हमने वीडियो बनाई उसस और पढ़ने के परती ललक बनी तो जो चीज पुराने तोर पर हम पढ़ाते थे जिसको हम पुराने समय में तूपर मेथाड बोला करते थे उससे जब बच्छों को नई चीजे मिली तो बच्छे निशित रूप से बड़े ही उतसायत हुए और उनकी जो क्लास्रूम का सब्सक्राइब करने लगे और उसके साथ वो चीजे जो उनको परिशान करती थी वो चुट्कियों में भी उनकी सावने साल्व होने लगे कि 2017 में हमारे रजश्तान में पाइलेक्ट प्रजेक्ट के रूप में दीच्छा शुरू हो ले और उस पाइलेक्ट में हमारी जो टीम तीदास लोगों के टीम थी जिसमें नाइंथ और तेंथ के गड़ित और विग्ञान बैसे को सामिल किया लिया और उसको एक चैलेंज क के तौर पर हम लोगों ने सुईक्रार हैं उसमें पॉइंट जो होते हैं जिनको हम अध्यान बिंदू के को लेकर कर लेकर बिंदू को लेकर वहां पर कोड करते हैं तो वहां पर हमने जब कोड लगाने के बाद पर उनके लिए सामगरी तयार की वह सामगरी में वह विज्वाल दोनों करें की सामगरी थी यदे हम उसमें सबसे बड़ी जो खार्सित है वह यह है कि आप उसको मुबाइल के द्वारा अपनी डिवाइस पर इस्टोर कर सकते हैं और सबसे बड़ी अची इसमें यह यह आपके पाद एक बार स्टोर होने के बाद में नेट की कनेक्टिविटी भी नहीं है तो आप उसको बिना कनेक्टिविटी के भी रण कर सकते हैं तो वहां पर जब हमने उसके लिए बीडियोज बनाए और पीपीटी किलिप बनाए औ वे पार सुमिट कर दिया तो राजस्तान ऐसा पांचमा राज्य था जिसने बहुत ही कम समय में इनको हमारे जब उन्होंने इसको स्कैन करके देखा तो उसमें वीडियो भी चल रहे थे उसमें आवाज भी आ रही थी तो उनको हमें काफी अच्छा सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें लेकिन जो किताब अभी वी हैं बच्चे उनसे पढ़ रहे हैं और बहुत अच्छे परणाम आ रहे हैं और वो परणाम ही हमें उक्साइड कर रहे हैं कि हम और आगे से आगे ज़्यदा काम करें तो हम लगातार उस मिशन पर लग रहे हैं हमारी टीम उस मिशन पर लग रहे हैं उनको रिबू भी कर रहे हैं तो सर आप अपनी कक्सा में बच्चों को पढ़ाते समय किस तरीके की का इस्तेमाल करते हैं या टेक्नोलोजी आपके सिक्षन कारिये में कैसे भूमी का निभाती है कच्छा में पढाते सामय हमारे बच्चों को डे जाकरके कंप्यूटर के माधाben пр休़ चाहलिक करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो उनका जो सब्सक्राइब करते हैं लेकिन जब देखाते हैं मुबाइल का प्रयोग प्रतबंदित कर दिया था सब्सक्राइब करते हैं लोगों ने बनाई है जिसमें हमारा बहुत अच्छा है यह चारों हमारे पास अभी अंदब हैं प्लेश्टोर पर लाइब नहीं कर पाई हैं लेकिन हम इनका प्रयोग करते हैं तो उनकी पहुत अच्छे प्रणाम हमारे पास आ रहे हैं गड़त की जो बेसिक अ विपर भी हमने एक कोड बनाया है जनल नौलेज का भी हमने एक बनाया है तो यह सारी जो आप करते हैं और उनका लाव लेते हैं और वैसे मैं आपको बताओं कि मैंने कहीं पर भी टेक्निलोगी की बिद्रिबत कहीं पर नहीं ली है है मैं शिख़ों से मैंने जर्रा सिखा है हमारे पास एक संस्ता है जिसका नाम योटी यह वहां हमने बनाने के लिए म्यवन script लिए चार दिन का पर चुल द rolled की क्या खास बाता है कि आपके बच्चों के विहार Nedकों को नजर आया सीखने की चमता में कुछ परिवरतन नजर आया तो क्या खास बात है हमारा इंतजार करते है कि कभ के क्लास आए और कम हाँ आओ आपर tech की रारता जो इनकी सब्जक्त से your what कि तकनिकी की सीखंगर्ण वह उनके लिए cos बहूं कैसे नई सीखने हैं बा और हमार्य पॉस्थव कम थे कर रहे हैं कि हमारी जितनी भी पुस्तके हैं उसके लिए काम करना होगा कि उनके जो मैंड सैट उसको चेंज करने की होती है जो लोग कर लेते हैं वह तकनीकी को काम में लेना शुरू कर देए बच्चे उनका बड़े ही बेसमदी से इंतजार करते हैं लेकिन अभी भी हमारे को साथी ऐस तो सर टेकनोलोजी में आपकी दिलचस्पी होने का क्या कारण? है हम देखे थे हैं तो वहाँ पर कई सारे जो हम कहblaź हैं तो चीज कोने पर कंप्यूटर कर आइता मुझे उसकी बिल्कुम नौलिज नहीं तो और दीरे-दीरे करके मैं लोगों से देखता गया सीखता गया मेरे पास ऑप्शनल बसे के रूप में रही थी इंगलेस और हिंदी दोनों ही तो टाइपिंग में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन उसकी जो बेसिक जानकारियां थी वो मुझे काफी देर बाद समझ में और दीरे-दीरे करके हमारा एक सद्वाइब करके सीखना उसको करते गए सीखते गए करते गए सीखते के कहीं से भी फॉर्मल ट्रेंटिंग नहीं बाद में 2009 में सब्सक्राइब करके सीखी और बाद में अजिमेर में एक वहां के लिए वहां से हमारे जीवन का तर्निंग पॉंट आया पिली इन्वर्स्टी से वहां पर कई सारे प्रोफेसर साय थे उन्हों अब पर हमें पताया तो बहुत अची चीजा रहा है जैसे लिए पर लोगों को परेशा नहीं आती है तो हमारे टीम के मेंबर हैं उसके साथ है वहां से भी नहीं हो पाता है तो इंटरनेट पर जाकर उसका समाधान कर लिए सर टेकनोलोजी का इस्तेमाल से बच्चों को पढ़ाने में आपको किस तरीके की समस्याओं का सामना करना पड़ा और उन समस्याओं को अपने कैसे समाधान के रूप में उनके हाल निकाले शुरूआत में तो हमारे पास संसाधन नहीं थे सबसी बड़ी बात तो यह थी कि लेकर की आ रहे हैं बैजी और पकीर अपने चीज बताने हैं नवे मिला बड़ी बड़ीपने वहीय। जुब कर नहीं है तो बित्य रूप से सही लेकर ना मानसिक रूप से अमने हमें परतान किया हमने अपने पास बच्चों को पढ़ाना सुरू किया तो उसके अच्छे पढ़नाम आए सब्सक्राइब करें तो इस पूरे सफर में आपकी किस तरीके की उपलब्दियां रही है सब्सक्राइब बड़ी तरहिंटा के साथ सचा ग्रहन करें और हमारी जो प्रजी करी मेंनत वही है कि दे रहे हैं तो जैसा हमने सोचा था उसके परणाम वही आ रहे हैं सबसे बड़ी उप्रब्दी तो यही है इन सब को देखते हुए राजसरकार ने हमारे कारणों की भी सरहना किये कई वार उन्हें प्रस्थित भी किया है 2014 में राजपाल परुसकार जिसको ङुद्स राज सचक परुसकार टेते हैं सरकार के दोड़ार मुझे परदान किया लाजिए感 I aromas के सिच्छक प्रफकार महामें मराश्टपती के दोरा मुझे दिया गया जोजार अठारह में तीच्छा पर उत्रक्रश्ट कारे करने के लिए शासर सच्छुम स्री नरेश पाद गंगबार जी ने मुझे संबानत किया 2015 में कंप्यूटर पर उत्तम उत्रक्रश्ट कारे के लिए एसडियम रूबास के दोरा सम्मानत किया जा ऐसे घरजनों प्रुसकार हमारे कारे के सरहना के लिए हमें परदान किया होते होते बिल्कुक खत्म हो जाएंगे और बच्चों के हाथ में गजेट रहेंगे जिनके दो बिल्कुल सर वो तो आपके पीछे दिख भी रहे है मुझे तो सर टेक्नोलोजी को लेके आपका काफी लंबा सफर बिल्कुल शाफ-शाफ नजर आ रहा है तो और आपने जिस तरीके से काम किया उसकी सहराना करना भी मतलब कमी पढ़ेगा जितना आपने काम किया है तो सिखसक साथियों को क्या संदेश देना चाहोगे वह भी तक्निकी का प्रियोग करें तो उनको बहुत ही अच्छा मैसूस होगा अपने जो अध्यापन है उसमें नया परवरतन देखेंगे तो निश्चित रूप से आप प्रियोग करें चाए वह कहीं से भी मिले उसको गरहर करें और यह नहीं आपको आता है आपने साथी से सूश हैं लेकिन तक्निक का प्रियोग अपने अध्यापनियों में जरूर करें तो पाएंगे कि हम एक बहुतर बज़स्टी और जा रहे हैं हम भी सीखेंगे हमारी बच्चे भी सीखेंगे और एक नया भारत हम लोग बना पाएं सर आप क्लास्रूम सिक्सन कारिये भी करा रहे हैं और इतने सारे कारिये आपने बताये हैं तो हम जानना चाहेंगे कि इसके अलावा भी आप क्लास्रूम सिक्सन के अलावा और क्या-क्या काम करते हैं अपने देनिक जीवन में राजसरकार के जितने भी पोर्टल्स हैं और पोर्टल्स पर लगातार काम करता हूं चा पर तो बहुत सारे काम है साथ सामाजी कार्वी हम लोग करते हैं प्रुस्कित हमारी फोरum है जो राजस्तर पर है उसके लिए हम काम करते हैं अभी कोविड-19 में हमने सब्सक्राइब करने के बाद आप पारिवार इक पारिवार के डूलंध कैसा ही चैनीर यहें के सब्सक्राइब करने को आपके को पूस्वाइब बेहन कर लेती हैं और मैं इधर समय देपाता सलूट है सर आपके कारिये को जिस तरीके से आपने टेकनोलोजी को सोचा है कि कैसे वो हमारे देनिक काम को अशान बनाती है और कैसे परभावी बनाती है तो वो तो सची में काबिले तारिफ है आप आने वाले स जो इस्तेमाल है हुसको आप कैसे देखते हैं कि आने वाला समय को हम आने ंपीक कि और सबस्तों के पास सबस्थोग भुद कर दो ने धे तर्व होगे लिए तो आगे आने वाला समय हमारा तकनिकी का ही है निश्चत तोर पर आज से हम 10 साल बाद की जब हम कलपना करेंगे तो हमारे बच्छों के पास गजेट्स होंगे वहीं पर सारा ग्यानिश्टोर होगा और हमारी जो सिच्छक हैं वह मारक दर्सक के रूप में काम करेंगे तो अच्छा लग रहा है कि जो हमारी फिलिंग्स हैं वह आप लोग सेर करेंगे और हमारे अंदर जो पिचार हैं उन उसको और लोग भी तक वह इसको देखेंगे उसे प्रोसाइट होंगे और तकनिकी का प्रयोगा अपने अध्यापन में करें तो शर अगले एपिसोट में आ इसका नाम शेयर करना चाहोगे कि उनको भी डिजिटल टीचर की कहानी का हिस्सा बनना चाहिए समीम प्रदानाचार जोधपुर में है नरेंद स्रीमाल अभ्याख्यता अधैपुर से श्याम प्रताव सिंग केकडी से यह हमारे साथी हैं जो तकनिकी रूप से काफी सम्रण्द हैं और बच्चों के अध्यापन में काफी तकनिकी का प्रयोग करते मैं चाहूँगा कि यह भ समीमुदीन जी ने टेक्नोलोजी का कैसे सिक्स्या का इस्तर बढ़ाने में प्रयोग किया है आपको यह खानी पसंद आए तो लाइक और शेर करना ना भूले एसी और भी कहानिया सुनने के लिए टेक्नोसाला फाउंडेशन के यूटूब चेनल को सस्क्राइब करे क्या आ सब्सक्राइब करें और स्रक्षित रहें